तो चलिए बुलेटिन की शुरुआत एक बड़ी खबर के साथ करेंगे, जो इस बीच एक बड़ी खबर सामने आई है FARIDABAD में। कोरोना से जुड़ी ये बड़ी खबर है FARIDABAD से। तो पिछले 24 घंटे में FARIDABAD के अंदर 103 नए केस सामने आए हैं। बड़ा आंकड़ा FARIDABAD के अंदर, और जिले में अब यह संख्या 6568 हो गई है। अब तक 5161 लोग ठीक हो चुके हैं इस महामारी को मात देकर। और बात अगर करें एक्टिव केस की, एक हजार दो सौ सत्तानबे केस एक्टिव हैं। तो FARIDABAD का यह ताजा आंकड़ा आप सबकी टीवी स्क्रीन पर। अब तक 110 लोगों की मौत हो चुकी है FARIDABAD के अंदर। तो FARIDABAD में 24 घंटे के अंदर 103 नए मामले सामने आए हैं। चिंताएं बढ़ाई हैं नए मामलों ने। 6560 हो चुके हैं कुल मामले अब तक FARIDABAD के अंदर। बात अगर करें एक्टिव केसों की संख्या तो एक हजार दो सौ सत्तानबे एक्टिव केसेस की संख्या FARIDABAD के अंदर है, जबकि 5161 लोग इस महामारी को मात देकर ठीक हो चुके हैं। तो FARIDABAD में चिंताएं बढ़ती हुई लगातार, कोविड के आंकड़े बढ़ते हुए FARIDABAD के अंदर। FARIDABAD में लगातार कोरोना के आंकड़े बढ़ते हुए। चलिए इस बीच एक और बड़ी खबर BHIWANI से, और यह खबर कोरोना से जुड़ी है। पिछले 24 घंटे में 8 नए मामले सामने आए हैं BHIWANI के अंदर। जिले में अब संक्रमितों की संख्या 726 हो चुकी है। अब तक 636 लोगों का इलाज किया जा चुका है इन आंकड़ों में। तो BHIWANI का ताजा आंकड़ा आप सबकी टीवी स्क्रीन पर, लेकिन चिंताएं बढ़ा रहे हैं BHIWANI के अंदर एक्टिव 92 केस। अब तक 5 लोगों की मौत BHIWANI के अंदर हो चुकी है। तो बड़ी खबर इस बीच BHIWANI से, जहां पर कोरोना से जुड़ी ये बड़ी खबर है। पिछले 24 घंटे में 8 नए केस सामने आए हैं। हमारे साथ BHIWANI से हमारे सहयोगी दीपक पुटरेजा और हमारे साथ FARIDABAD से हमारी सहयोगी पूजा जुड़ी हुई हैं तमाम अपडेट्स के साथ। लेकिन सबसे पहले चलूंगा पूजा आप ही के पास, क्योंकि FARIDABAD की चिंताएं कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। कोई ऐसा दिन नहीं जाता है जब FARIDABAD के अंदर तकरीबन 100 के आसपास ये आंकड़े ना आते हों, और आज फिर से ये संख्या 100 है।
जी बिल्कुल, देखिए FARIDABAD में कोरोना का आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है और जुलाई माह अगर जून से कंपेयर करें तो कोरोना को लेकर प्रशासन की चिंताएं बढ़ाने वाला महीना जो है साबित हो रहा है, क्योंकि पहली बार 24 घंटे में ऐसा हुआ है कि काफी दिनों बाद कि कोई भी मरीज डिस्चार्ज नहीं किया गया है।
हम्म। हम्म।
रिकवरी रेट जो है अभी रुका हुआ है, जिसके कारण प्रशासन की चिंताएं काफी बढ़ रही है। हालांकि जो अभी स्वास्थ्य निदेशालय ने रिपोर्ट जारी की है उसमें FARIDABAD के लिए एक अच्छी खबर यह रही कि कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग जो है उसमें शत प्रतिशत स्थान मिला है FARIDABAD को, यानी कि जो लोग कोरोना पॉजिटिव आए हैं उनके संपर्क में आने वालों की पहचान करने में जो स्वास्थ्य विभाग है वो पूरी तरह से सफल साबित हुआ है।
जी। हम्म।
लेकिन इसके साथ साथ जो प्रशासन की चिंताएं बढ़ा रहा है उसका एक कारण ये भी है कि जो लोग निजी लैब से टेस्ट करवा रहे हैं कोरोना के, वे स्वास्थ्य विभाग को जानकारी उन लोगों की नहीं पहुंच पा रही है जिनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आ रही है, जिसके कारण जो कोरोना को लेकर तमाम एहतियात बरतने की जरूरत है।
जी। हम्म।
बेशक उन मरीजों में लक्षण ना हो, लेकिन होम क्वारंटीन के जो नियम हैं उसको पालन करने के लिए स्वास्थ्य विभाग उन पर निगरानी रख सके, वह तभी संभव है जब स्वास्थ्य विभाग की जानकारी में होगा। लेकिन इस तरह के कई मामले FARIDABAD में सामने आ रहे हैं जब स्वास्थ्य विभाग को पता ही नहीं होता कि किसी एरिया में कोई व्यक्ति, उसके घर के कई सदस्य पॉजिटिव हैं और वहां पर कोई गाइडलाइंस का पालन किया जा रहा है या नहीं।
हम्म।
इसको लेकर जो स्थानीय लोग हैं वो काफी चिंता में नजर आते हैं, क्योंकि छुपाई जाती है जानकारी और जो स्थानीय डिस्पेंसरी है वो भी जो है उन पर नजर नहीं रख पाती।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं FARIDABAD में इससे कम्युनिटी स्प्रेड का खतरा काफी बढ़ गया है। जुलाई माह क्योंकि मानसून सीजन होता है तो ऐसे में मौसमी बीमारियों से जूझना भी स्वास्थ्य विभाग के लिए एक बड़ी परेशानी है, क्योंकि जो मलेरिया टीम थी वो कोरोना में लगी हुई थी, बाकी जो टीमें हैं स्वास्थ्य विभाग की जो अलग-अलग क्षेत्रों में काम करती हैं वो कोरोना में लगी हुई हैं।
हम्म।
लेकिन अब क्योंकि काफी 3 से 4 महीने हो चुके हैं तो अब वो टीमें अपने-अपने काम पर भी लौटने लगी हैं, तो कहीं ना कहीं इसका असर कोरोना पेशेंट पर बढ़ते संक्रमण पर बढ़ेगा, क्योंकि संक्रमण बढ़ रहा है।
हम्म।
लेकिन उसी के साथ-साथ जो तैयारियां हैं उसमें कहीं ना कहीं प्रशासन के सामने चुनौतियां खड़ी हो रही है कि मैन पावर की कमी से स्वास्थ्य विभाग किस तरह से जूझेगा और FARIDABAD में कोरोना को किस तरह से रोका जा सकेगा।
हम्म। हम्म।
हालांकि जो आम लोग हैं उनसे मदद मांगी है प्रशासन ने, लगभग 45,000 के आसपास वॉलंटियर्स जो है लगाए हुए हैं, लेकिन FARIDABAD की 25 लाख के आसपास आबादी है और ऐसे में 45,000 लोग के रहते हुए भी जब FARIDABAD में रोजाना कोरोना का संक्रमण बढ़ रहा है, डेली 100 से ज्यादा मामले आ रहे हैं, तो सहज ही अंदाजा लगाया जा सकता है कि अब कोरोना की रफ्तार जुलाई माह में FARIDABAD में और अधिक तेज होने के आसार हैं, जिसको लेकर लोग भी चिंतित हैं, प्रशासन भी चिंतित है, सरकार भी चिंतित है।
हम्म। हम्म। जी।
लेकिन फिलहाल यदि बात करें तो एक प्लाज्मा थेरेपी के अलावा कोई खास विकल्प नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि अब क्योंकि जनजीवन धीरे धीरे पटरी पर आने लगा है तो लोगों ने गाइडलाइंस का सख्ती से पालन करना छोड़ दिया है।
जी।
हालांकि पालन किया जा रहा है लेकिन अब वो गंभीरता नजर नहीं आती।
हाँ बिल्कुल पूजा, चुनौतियां तमाम हैं वाकई पूजा FARIDABAD के अंदर स्वास्थ्य विभाग के ऊपर, लेकिन इन चुनौतियों से अब कैसे निपटा जाए ये देखना होगा।
तो।
हमारे साथ दीपक लगातार जुड़े हुए हैं। दीपक, आठ नए मामले, बहत्तर एक्टिव केस, BHIWANI की भी स्थितियां कोई बहुत अच्छी नहीं है।
बिल्कुल, आपको बता दूं कि BHIWANI की स्थिति भी बेहतर नहीं है।
हम्म
लगातार जो कोरोना के आंकड़े हैं वो लगातार बढ़ रहे हैं। जिस प्रकार से अभी सुबह सवेरे दो नए मरीज BHIWANI के अंदर आए हैं, पॉजिटिव मरीज हैं, उनका भी BHIWANI के सामान्य हॉस्पिटल ने जो है अब उनसे संपर्क करना शुरू कर दिया है, क्योंकि उन लोगों को, उन लोगों से जानकारी ली जाएगी कि वो होम आइसोलेशन में रहना पसंद करेंगे या चौधरी बंसीलाल सामान्य हॉस्पिटल के अंदर अपना इलाज करवाना जो है जारी रखेंगे।
हम्म
इस प्रकार से और कोरोना के आंकड़े हैं BHIWANI में लगातार बढ़ते जा रहे हैं।
हम्म
अगर बात की जाए BHIWANI की तो BHIWANI के अंदर सात सौ छब्बीस संक्रमित मरीज जो है वो हो चुके हैं और एक्टिव मरीजों की बात की जाए तो बानवे मरीज जो है BHIWANI के अंदर अभी फिलहाल एक्टिव है, जिनका इलाज जो है वो उनके होम आइसोलेशन में या फिर चौधरी बंसीलाल सामान्य हॉस्पिटल के अंदर फिलहाल जो है स्वास्थ्य विभाग के द्वारा किया जा रहा है।
चलिए दीपक, बिल्कुल इस तमाम जरूरी जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। पूजा, आपका भी इस तमाम जरूरी जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। चलिए उस बीच।